नींद आने पर हम सोने जाते हैं, वैसे ही भूख लगने पर खाना खाते हैं। इसका मतलब ज़रूरतों के हिसाब से हम अपनी डे टू डे लाइफ को चलाते हैं। वैसे ही ज़रूरत के हिसाब से हमें एक्सपेंसेस करने चाहिए। बस आप फिजूल खर्च करने से बचें। चलिए बढ़ते हैं आज के टारगेट की ओर। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Lloyds Steel Industries, इस शेयर को हमने बेस्ट पेनी स्टॉक की सीरीज में कवर किया था 0.95 पर और आपको मल्टी बैगर तक का रिटर्न यहां से कमाने को मिल चुका है। सबसे पहले हम रिसेंट डिस्क्लोज हुए जून एंड क्वार्टर रिजल्ट की तरफ चलते हैं। इस क्वार्टर भी कंपनी को लॉस उठाना पड़ा। सेल्स सिर्फ 5.20 करोड़ की हुई, जबकि एक्सपेंसेस ही 8.15 करोड़ के, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मिला नेगेटिव 2.95 करोड़। देखो, कंपनी को लॉस होने का रीजन सेल्स है। एक बात हमेशा याद रखना, जरूरी नहीं होता हर एक कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे हो। अगर मानो नहीं है तो भी शेयर अप ट्रेंड या कहें अच्छा रिटर्न दे सकता है। इसके पीछे काफ़ी सारे फैक्टर्स काम करते हैं। इस कंपनी को मार्च एंड क्वार्टर में भी लॉस हुआ था, लेकिन फिर भी इन्वेस्टर्स को पैसा कमाने को मिला। कंपनी का primary business manufacturing of business equipments का है। अब सबसे बड़े पॉजिटिव पॉइंट की तरफ चलते हैं। जब आप शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे तो फिर प्रोमोटर्स की होल्डिंग 46.12 परसेंट से बढ़कर 53.41 परसेंट की हो गई। इसका मतलब लास्ट क्वार्टर से प्रोमोटर्स की होल्डिंग 7.29 परसेंट से बढ़ गई। साथ ही डेटर डेज 157 से कम होकर 46 डेज हो गए। वहीं बोरोइंग्स 1.07 करोड़ से कम होकर सिर्फ 87 लैक्स की रह गई। Last year free cash flow negative 9.59 crore का था, जो कि करंट में 17.4 करोड़ का है पॉजिटिव। ये सब कुछ समझकर हम कंपनी को डेट फ्री कंसिडर करेंगे। प्रोमोटर शेयर प्लेजिंग की बात करें तो फिर वो 2.05 परसेंट की है। 279 करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी का शेयर 52 वीक रेंज में हाई 4.15 और लो 0.64 रहा। फिलहाल शेयर का करंट मार्केट प्राइस 3.10 है। इस शेयर को होल्ड करके रखना काफ़ी अच्छी डील हो सकती है। मार्केट में किसी के डराने से अगर आप लॉस में शेयर को बेचकर एग्जिट करते हैं तो फिर सेंस बनती नहीं। मानो मैंने एक अच्छी कंपनी का शेयर खरीदा है और वो कल गिर गया, क्या मैं डर के उस शेयर को बेच दूं या फिर वो पूरा एक महीना गिरता रहा? देखो, अगर मैंने किसी अच्छी कंपनी में इन्वेस्टमेंट की है और उसका प्राइस गिर जाए तो फिर पैनिक होने की कोई ज़रूरत होनी नहीं चाहिए। ये मार्केट आपसे सिर्फ टाइम और पेशेंस की डिमांड करती है। कंपनी की अर्निंग्स में 13.61 करोड़ की अदर इनकम इंक्लूड है। वैसे ये पॉइंट कॉन्स के अंडर माना जाता है, लेकिन सब यही चाहते हैं कि प्राइमरी बिजनेस पर ज़्यादा फोकस रखना चाहिए। ठीक है, अदर इनकम एक दूसरा जरिया है पैसा कमाने का, वो चलता रहे तो अच्छा ही है। मेरी अपनी एक्सपेक्टेशन इस शेयर से काफ़ी है। हालांकि 1.20 पर शेयर्स खरीदकर मैंने 3.20 पर बेच दिए थे, जबकि इस कंपनी के शेयर को मैं 0.95 के प्राइस से ट्राई करता आया, लेकिन उस टाइम कोई सेलर मिला नहीं तो मेरा ऑर्डर ओपन ऑर्डर में ही पड़ा रहता। आप अपनी नज़र इस शेयर पर बारीकी से बनाए रखें। रिटर्न की एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रहने वाली है। अगर किसी को कोई क्वेरी है इस कंपनी को लेकर तो फिर आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.